दोस्तों, हम अपने फ्यूचर के लिए थोड़ा थोड़ा पैसा इन्वेस्ट करते हैं, जिसमें कॉमन होता है फिक्स्ड डिपॉजिट करना। जिनके अकाउंट बैंक में होते हैं वह बैंक में fd करवाते हैं या फिर post office में फिक्स्ड डिपॉजिट करवाते हैं। लेकिन bank fd और post office की फिक्स्ड डिपॉजिट में कुछ डिफरेंस हैं जो आपके लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है। यदि आप भी fd करवाने की सोच रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो सकती है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें और इस वीडियो से आप लाभ लें। namste dosto, आप देख रहे हैं Amit three mountain YouTube channel. तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहला अंतर हम देखते हैं post office fd और बैंक की fd में। post office में fd या फिर कोई भी स्कीम्स ओनली इंडियन रेसिडेंट के लिए होती है। यदि कोई भी एनआरआई post office की स्कीम में इन्वेस्ट करना चाहें तो उन्हें यह सुविधा नहीं मिलती है, जबकि लगभग सभी बैंकों में एनआरआई के लिए एनआरई या फिर एनआरओ फिक्स डिपॉजिट करने की सुविधा मिलती है। post office fd और bank fd में दूसरा डिफरेंस है टेन्योर का। post office में आपको एक साल, दो साल, तीन साल या फिर पाँच साल की फिक्स डिपॉजिट की सुविधा मिलती है, जबकि बैंकों में आपको सात दिनों से लेकर दस साल तक की fd अवेलेबल होती है। लेकिन जब बात करेंगे इंटरेस्ट की और गारंटी की तो post office का पलड़ा सबसे भारी होता है और post office सबसे बेस्ट ऑप्शन माना जाता है। चलिए जानते हैं तीसरे अंतर के बारे में, इंटरेस्ट और senior citizens benefits. Post office में सीनियर सिटीजन्स के लिए अलग से कोई भी इंटरेस्ट नहीं दिया जाता है। जनरल और सीनियर सिटीजन्स सभी के लिए एक ही ब्याज दरें होती हैं, जबकि बैंकों में सीनियर सिटीजन्स के लिए अलग से इंटरेस्ट दिया जाता है, यानी जनरल इंटरेस्ट से कुछ ज़्यादा इंटरेस्ट सीनियर सिटीजन्स को मिलती है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण और गौर करने वाली बात यह है, बैंकों में जो सीनियर सिटीजन्स को इंटरेस्ट मिलती है उससे कहीं ज़्यादा आपको post office की स्मॉल सेविंग स्कीम में इंटरेस्ट मिलती है। यदि आप july 2022 की post office या फिर सभी बैंकों की new fd इंटरेस्ट के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। bank fd और post office fd में चौथा अंतर है अकाउंट ट्रांसफ़र का। post office की fd scheme को आप भारत के किसी भी post office में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, लेकिन बैंक में ऐसा नहीं है। यदि आपका account State Bank of India में है तो आप यदि चाहेंगे एचडीएफसी में आपका अकाउंट ट्रांसफ़र हो जाए तो ऐसा नहीं हो पाएगा। आपका अकाउंट भारत के स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में किसी भी ब्रांच में ट्रांसफ़र हो सकता है।
प्रीमेच्योर post office FD और bank fd का पांचवा अंतर।
post office में यदि आप समय से पहले रुपया निकालते हैं तो आपको सिंपल इंटरेस्ट दिया जाता है। जैसे कि आपने दो साल की fd की है और आप एक साल आठ माह में रुपया निकालते हैं तो एक साल का इंटरेस्ट आपको 5.5% के रेट से मिलेगा, जबकि आठ माह का इंटरेस्ट आपको post office की सिंपल इंटरेस्ट की दर से मिलेगी। जबकि बैंकों में जिस स्लैब में आप रुपया निकालते हैं उसी स्लैब का इंटरेस्ट आपको दिया जाता है। चूँकि बैंक में आपको सात दिनों से लेकर दस साल तक का fd करने की सुविधा मिलती है और अलग-अलग स्लैब के लिए अलग-अलग इंटरेस्ट दिया जाता है। आई होप दोस्तों आज की वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों में शेयर जरूर करें। पोस्ट ऑफिस की सभी नई अपडेट हमेशा जानने के लिए आप Amit three mountain YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.